FNO junction में आपका स्वागत है। मैं हूं डिम्पी कालरा। तो हमेशा की तरह पूरा आधा घंटा हमने डेडिकेट किया वायदा बाजार के ट्रेंडिंग स्टॉक्स को लेकर, इस समय क्या हो रहा है और उनके अंदर क्या बाय और सेल के सौदे बन रहे हैं। साथ ही साथ हम इसी शो के अंदर आपके सामने ये भी रखते हैं कि Nifty और Bank Nifty पे आपका आउटलुक क्या होना चाहिए। फिलहाल अगर आप देखेंगे तो दो दिन यानी मैं बोलूँगा तीन दिन से इनफैक्ट थोड़ी डीकपलिंग हो रही है। अदानी के शेयर बैक टू बैक टूट रहे हैं, बट इंडेक्स नहीं टूट रहा। इंडेक्स कोशिश कर रहा है 17,500 को बचाने की। खैर पांच बड़ी बातों से शुरुआत करते हैं, फिर एक एक करके पॉइंट्स आपके सामने रखेंगे। आज के मेहमान मेरे साथ kunal bothra हैं, जिनसे हम ये पता करेंगे कि Nifty Bank Nifty trending stocks और उनके अपनी ट्रेडिंग कॉल्स क्या हैं। पहली बात, Nifty 16,650 के पार है। आज आप फिर से देख पा रहे हैं 34-35 पॉइंट की बढ़त आपको Nifty के अंदर दिख रही होगी। कल जब 25% अडानी एंटरप्राइज टूटा था, जो कि Nifty का ही पार्ट है, वेटेज के हिसाब से सिर्फ 2% है, उसका 20% टूटने के बाद इंडेक्स पे Nifty पे सिर्फ 40 पॉइंट का असर पड़ता है। कल भी यही हालत दिखी थी, वो कमजोर था, Nifty हरे निशान में बंद हुआ था एडजस्टमेंट्स के बाद। Bank Nifty को सपोर्ट अच्छा मिल रहा है। एक्चुअली अगर आप डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कोरिलेशन लगाएंगे तो अडानी शेयर्स और बैंक्स का है, लेकिन जो इनडायरेक्ट वाला हिस्सा है जिसको हम टिपिकली बैंक्स कहते हैं, उन्होंने कल से ही शॉर्ट कवरिंग शुरू कर दी है। एसबीआई, आईसीआईसीआई, इंडसइंड, भले उनमें न्यूज़ भी आई हो, लेकिन वो ज़्यादा नहीं टूट रहे हैं। उम्मीद तो ये है कि अडानी धीरे धीरे करके पूरे बाजार में आइसोलेशन की तरफ बढ़ जाएगा। फिर अगर आपको वहां पे वैल्यू दिखेगी तो आप जाइएगा, नहीं तो पूरा बाजार उनको छोड़ के अपनी रिदम में वापस आ जाएगा। आप जो चौथी इंपॉर्टेंट बात देख पा रहे हैं, चुनिंदा फाइनेंशियल और ऑटो शेयर्स में कुछ खरीदारी है, ये इंपॉर्टेंट है। आपको मालूम ही है कि सेल्स के नंबर भी आए थे बजट के बाद, कुछ अच्छे नंबर्स थे और खासकर एक दो शेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि अशोक लीलैंड और टाटा मोटर्स। पांचवी बड़ी बात, इंडिया विक्स साढ़े तीन परसेंट टूटा है। आपको ध्यान होगा बजट से ठीक पहले इंडिया विक्स 18 तक पहुंच गया था, वहां पे आ गया 15 के आसपास, और इसका जो एवरेज मंथ में चलता है वो करीब 13 टू 14% अराउंड है, यानी कि हम विक्स के हिसाब से स्टेबल हो गए हैं। अगर आप अडानी ग्रुप के शेयर्स को हटा देंगे, अगर आप उस पर नज़र नहीं डालेंगे तो आपको बाजार अलग तरह से दिखेगा और अडानी आपको अलग तरीके से दिखेगा। खैर, अब हमने ये आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट बात रखी। मेरे साथ आज के मेहमान भी जुड़ चुके हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे, लेकिन एक बार काम करते हैं, पहले Report Card आपके सामने लेके आते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। तो Report Card हम उन मेहमानों का रखते हैं जो एक दिन पहले हमारे साथ जुड़ते हैं और उनका हम एक व्यू पॉइंट रखते हैं कि एक्चुअली जो उन्होंने शेयर्स दिए थे एक दिन के अंदर उनमें क्या डेवलपमेंट हुई है। कई बार टारगेट बड़े भी हो सकते हैं, छोटे भी हो सकते हैं, बट आपको डेवलपमेंट का एक पूरा पूरा हिस्सा हम दिखाने की कोशिश करते हैं। और हमारी कोशिश ये होती है कि जिनके अंदर स्टॉप लॉस और टारगेट आपको दिए जाए ना, सिर्फ उन्हीं शेयर्स को आप ध्यान रखिएगा। चर्चा कई बार ज़्यादा शेयर्स हो जाती है, जैसे बंधन बैंक कल बेचने की रिकमेंडेशन थी, 2% का रिटर्न।
फर्स्ट सोर्स लिमिटेड को बाय करने की रिकमेंडेशन थी, करीब करीब दो परसेंट का रिटर्न। ये जो हमने कल का भाव लिखा है ना, एक्चुअली 111 कल का रेट है, तो हम उसी से कैलकुलेट कर लेते हैं कि कितना ऊपर आया। यूपीएल बेचने की रिकमेंडेशन थी, दो परसेंट का गेन वहाँ पे आया होगा। इंडेक्स को लेकर उन्होंने कंडीशन लगाई थी, या फिर मैं बोलूँगा अवॉइड ही था। कल हमने बाकायदा स्टैंप लगा के आपको बताया था कि avoid the Nifty, avoid the bank Nifty, थोड़ा और कंसोलिडेशन पक्का हो जाने दो, उसके बाद इसमें उतरा ज़रूर जा सकता है। फिलहाल ये स्टॉक्स का Report Card है और हमारी कल की जो मेहमान थी उनका ये आपके सामने Report Card हमने रखा। आगे बढ़ते हैं, अब आज के मेहमान से जुड़ने का वक्त हो गया। कुणाल, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much. काफ़ी दिनों बाद आपसे मुलाकात हो रही है। खैर इस बीच अगर आप देखें, दो इंपॉर्टेंट चीज़ें। पहले तो मेरे को इंडेक्स पर व्यू लेना है। Nifty का पार्ट है अदानी एंटरप्राइजेस, दो परसेंट की वेटेज है। मैं 49 शेयर्स के हिसाब से Nifty पता करना चाहता हूँ कि वहाँ क्या हो रहा है।
तो धन्यवाद शो पे इनवाइट करने के लिए काफ़ी टाइम बाद में। आ, मेरा ऐसा मानना है कि you know जो अदानी में जो सेलिंग हो रही है ये प्राइस और वेटेज वाइज अगर हम सेलिंग देखेंगे तो ऑफकोर्स कोई मीनिंगफुल इंपैक्ट नहीं आएगा because एक स्टॉक जिसकी परसेंटेज वेट इंडेक्स में बहुत ही ज़्यादा स्मॉल है उसका हाँ उसका इम्पैक्ट सिग्निफिकेंट नहीं आएगा।
yes, दो तीन परसेंट है।
बट जो सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सेंटिमेंटल डैमेज, ये जो मार्केट में करेक्शन आ रहा है या फिर हम मिड कैप्स या स्मॉल कैप्स में करेक्शन देख रहे हैं, ये more of sentimental price action है। सेंटिमेंट प्राइस एक्शन जब सेंटिमेंट डैमेज हो जाते हैं तब आ, आ, तब हम बहुत मुश्किल होता है कहना कि किस लेवल्स पे आके you know वो वो स्टॉक या वो ग्रुप ऑफ स्टॉक्स वहाँ पे आके करेक्ट करेंगे या, या वहाँ तक करेक्ट करेंगे, करेक्शन कहाँ तक स्टॉप होती है। हमें वेट करना होता है you know जब तक वॉलेटिलिटी सबसाइड होती है, चार पाँच दिन वेट करते हैं हम जब तक एक लेवल्स एक रेंज डिफाइन हो जाता है, उसके बाद हम you know calls ले सकते हैं कि कहाँ पे इंडेक्स में या कहाँ पे उस स्टॉक्स में स्पेसिफिक सपोर्ट है। इंडेक्स की बात करूँ तो सत्रह चार सौ को हमने ब्रॉडली बहुत अच्छे से डिफेंड किया है। और you know मैं आपकी बात पे भी you know in fact reiterate करूंगा कि लास्ट चार से पाँच दिन में हालांकि अदानी ग्रुप ऑफ स्टॉक्स में बहुत मेजर सेलिंग है, बट इंडेक्स में कहीं पे भी मेजर सेलिंग नहीं आई है। तो ये इंडिकेट करता है कि मार्केट इंटरनली काफी स्ट्रांग है और एक ग्रुप ऑफ स्टॉक में सेंटिमेंटल डैमेज है बट प्राइस वाइज इतना मेजर इंक्रीमेंटल डैमेज नहीं है इंडेक्स में। मेरी व्यू जो इंडेक्स पे रहेगी सत्रह हज़ार चार सौ के ऊपर हम जब तक है और जब तक ये सेलिंग एब्जॉर्ब कर सकती है मार्केट की कैपेसिटी, तब तक हमें इंडेक्स वाइज बुलिश होना चाहिए। कल का डिप्स जैसे हमने देखा था कि एक डेढ़ सौ पॉइंट की गैप डाउन ओपनिंग थी, वो एक अच्छी क्लासिकल अपॉर्चुनिटी थी। तो अगर ऐसी अपॉर्चुनिटी हमें बार बार मिलती है जब इंडेक्स सत्रह हज़ार चार सौ पचास पाँच सौ के आसपास अगर आ जाता है तो वो एक अच्छी रिस्क रिवॉर्ड बाय हो सकती है इंडेक्स के लिए।
ओके ठीक है, तो फिर एक काम करें, सत्रह चार सौ का स्टॉप लॉस लेके अभी भी बाय कर सकते हैं, तो फिर टारगेट क्या रखें?
करेक्ट, यस। तो सत्रह हज़ार आठ सौ और आठ सौ पचास का टारगेट रख सकते हैं।
ठीक है, इसको कैरी फॉरवर्ड भी लेके जा सकते हैं।
जी हाँ।
ठीक है, तो इसको बीटीएसटी भी कर सकते हो। लिखिए जरा लेवल, सत्रह हज़ार चार सौ का स्टॉप लगाइए, सत्रह आठ सौ का, आठ सौ का टारगेट है। अब आप ये बोलेंगे दो सौ पॉइंट ऊपर दो सौ पॉइंट नीचे के टारगेट्स हैं और स्टॉप लॉसेज हैं, तो क्या रिस्क और ठीक है। देखिए प्रोबेबिलिटी का गेम के हिसाब से ज़्यादा ये लगता है कि टारगेट अचीव हो जाएगा। दूसरा, तीसरी, दूसरी प्रोबेबिलिटी ये कहती है कि स्टॉप लॉसेस टूटेंगे नहीं। अगर टूटने ही होते तो हमको तीन दिन से जो लगातार back to back Adani shares में गिरावट हो रही है, जो सेंटिमेंटली इंपैक्ट डाल रही है, उसके वजह से क्रैक आ जाती है। एक और अच्छी बात है कि नॉन अडानी शेयर्स के अंदर अगर आप चेक करेंगे ना तो वहाँ पे रुक रुक के जो पक्के शेयर है, एग्जाम्पल के लिए एसबीआई, एग्जाम्पल के लिए इंडसइंड बैंक, एग्जाम्पल के लिए रिलायंस इंडस्ट्रीज, एग्जाम्पल के लिए आईसीआईसीआई बैंक, एग्जाम्पल के लिए सन फार्मा, ये कुछ एक ऐसे पक्के जो शेयर्स हैं उनमें कोई खास बड़ा डैमेज नहीं है, बल्कि इन्होंने तो रिकवर ही किया है थोड़ा बहुत। तो इसलिए इंडेक्स के और वेटेज वाले स्टॉक्स पर भी ध्यान रखिएगा और एच डी एफ सी ट्विंस को भी ना भूलिएगा। तो ये तो हो गया पॉइंट। अच्छा, एक और चीज़ कुणाल, Bank Nifty पर आपका व्यू पॉइंट क्या है? क्योंकि Bank Nifty में ईगरनेस थोड़ी ज़्यादा है। दो दिन से ऐसा लग रहा है कि Bank Nifty अपने आप को थोड़ा डीकपल कर रहा है अडानी के साथ, और वो अपने आप को ये दर्शाना चाहता है कि अडानी भले अपने माइंड में रखो बट लेवल के हिसाब से मेरे को चेक करो।
You know, एक चीज़ काफ़ी एविडेंट है कि वापस से मार्केट है ना प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में टिल्ट हो चुका है। तो जब हम कह रहे थे कि पीएसयू बैंक्स बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, private sector banks under perform कर रहे थे, मेरा ऐसा मानना है कि वापस से वो टिल्ट आ गया है towards large cap names, heavy weighted stocks. तो उस उस रिगार्ड्स में जैसे कि आज जो आपने नाम बताया आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी बैंक मैं ऐड करूंगा उस रिगार्ड्स में, इंडसइंड बैंक, एक्सिस बैंक, ये सारे स्टॉक्स काफी रेजिलिएंट है जो इतने ज्यादा क्रैक नहीं कर रहे हैं इस मार्केट कंडीशन में। तो ये टिल्ट, ये ये एक रीजन हो सकता है जिसकी वजह से Bank Nifty थोड़ा सा ज्यादा आउट परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पे दो ट्रेड्स कर सकते हैं। अगर कोई इंडिविजुअल बैंकिंग स्टॉक में ट्रेड करना चाहता है तो मेरे अनुमान से large cap stocks like ICICI bank या एचडीएफसी बैंक में इन्वेस्ट या ट्रेड करना I think शायद ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। कोई अगर Bank Nifty के इंडेक्स पे ट्रेड करना चाहता है तो thirty nine thousand four fifty या 500 का जो लेवल था जिसको हमने दो बार टेस्ट किया था last you know four five days में, उसको हमने होल्ड किया है। तो जैसे मैं Nifty में कहा कि सत्रह चार सौ का सपोर्ट है, Bank Nifty में thirty nine thousand five hundred का ब्रॉडली सपोर्ट है।
ओके ठीक है, तो लेवल से एक बार आप लिखा दीजिए, एक बार मेरे को टारगेट स्टॉप लॉस वापस से दे दो सर Bank Nifty का।
तो Bank Nifty में अगर you know फिलहाल तो करंट लेवल्स पे इनिशिएट करना बाय थोड़ा सा रिस्क रिवॉर्ड डिफिकल्ट है बिकॉज चौदह सौ पॉइंट तेरह सौ पॉइंट का एक स्टॉप लॉस हो जाएगा।
मुश्किल है।
बट अपसाइड में मेरा ऐसा मानना है कि forty one thousand four hundred to five hundred का एक अपसाइड मिल सकता है Bank Nifty में।
तो स्टॉप लॉस अगर नीचे का है तो फिर हम बाय भी नीचे कर लें, स्टैगर में कर लें?
स्टैगर में करे तो बेटर होता।
ठीक है, तो स्टैगर में कहाँ तक बाय करना है वो लेवल्स बता दो आप।
Forty thousand, forty thousand two hundred तक बाय करे तो बेटर है।
ठीक है, तो आप ये लिखिए कि चालीस हज़ार दो सौ की रेंज तक बाय करना, इन डेट के स्टॉप लॉस forty thousand,
Thirty nine thousand five hundred और target forty one four hundred,
thirty nine thousand five hundred. ठीक है, thirty nine thousand five hundred आपका स्टॉप लॉस बनेगा, forty one thousand four hundred आपका टारगेट बनेगा।
four hundred.
जहाँ पे कुणाल जी का नाम लिखा है वहाँ पे हमने बाकायदा लिख दिया कि आपको ऑन एन एवरेज कोशिश करना कि फोर्टी थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास की एवरेज बन जाए, इसमें एवरेज बन जाए, तीन सौ की एवरेज बन जाए, मतलब एवरेज इसके आसपास की बने तो आपका रिस्क रिवॉर्ड अच्छा होगा और आपके पास काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूव आ सकता है। ये एवरेज बनाने का मतलब ऐसा नहीं कि आप भर भर के लौट लें, कहने का मतलब कि रिस्क रिवॉर्ड भी चेक कीजिएगा। हम तो चेक करते हैं लेवल के हिसाब से, आप अपने पैसों के हिसाब से इसको ज़रूर चेक कर लीजिएगा। अब हमारे इंडेक्स का व्यू दोनों का रख दिया, ऑलमोस्ट हम बुलिश हैं। Bank Nifty पे थोड़ा एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी बट Nifty पे आप सामने सामने प्लस कर सकते हो। अब आ जाते हैं सीधे सीधे शेयर्स पे, तो ताज़ा खरीदारी वाले फ्रेश लॉन्ग्स वाले शेयर्स आपकी स्क्रीन पर आएंगे।
शेयर्स हैं, पहला एच डी एफ सी, दूसरा है पिरामल एंटरप्राइजेस। जरा दोनों को चेक कर लीजिए, इन दोनों शेयर्स में आपको कहीं कुछ दम दिखता है। एक्चुअली पिरामल एंटरप्राइज के बारे में काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं कि ये वैल्यू बाय हो सकता है यहाँ से।
जी हाँ जी हाँ, इनफैक्ट चार्ट वाइज अगर आप देखें तो लास्ट थ्री फोर मंथ्स में जो इंटेंसिटी ऑफ सेलिंग थी वो स्टॉप हो गई है। तो जब हम कहते हैं कि जब तूफान आता है, तूफान जब थम जाता है, उसके बाद में एक साइडवेज रेंज या कंसोलिडेशन आता है। लास्ट थ्री टू फोर मंथ्स में कंसोलिडेशन आया। इस कंसोलिडेशन में बहुत अटेम्प्ट्स आए थे जब स्टॉक ने 880 900 के लेवल्स को क्रॉस करना चाहा, बट वो क्रॉस नहीं कर पाया। बट इस बार ऐसा लग रहा है because volume setup, indicators बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुके हैं, तो ये इंडिकेशन है कि शायद इस बार स्टॉक 900 के लेवल्स को क्रॉस कर देगा। मैं बुलिश होऊंगा पिरामल एंटरप्राइज पे स्पेसिफिकली। मेरा ऐसा मानना है कि अगर मार्केट स्टेबल भी हो जाता है, रिकवरी की तो बात अलग, बट अगर स्टेबल भी हो जाता है इंडेक्स यहाँ पे और काफ़ी सारे स्टॉक्स में जो सेलिंग अगर अबेट हो जाती है तो पिरामल एंटरप्राइज में अच्छी बाइंग आ सकती है। 900 920 का एक टारगेट रेंज रख सकते हैं। तो रिस्क रिवॉर्ड ट्रेडर्स के ऊपर डिपेंड है, जो अगर यहाँ पे इनिशिएट करना चाहता है, आई थिंक 870 का फ्यूचर्स ट्रेड कर रहा है, 910 के आसपास का एक टारगेट रख सकते हैं, स्टॉप लॉस 850।
850 का स्टॉप, 910 का टारगेट। तो आपके लिए चाहें तो अच्छा, एक और चीज़, आपको जो भी हम ट्रेड दे रहे हैं, चाहे बाय का है, सेल का या फिर इंडेक्स पे व्यू पॉइंट मिल रहा है, एक मैं गुजारिश आपसे ज़रूर करूंगा कि अपना वॉल्यूम को थोड़ा सा कम रखिएगा। कई बार क्या होता है कि ज़्यादा वॉल्यूम से आपके पास अपॉर्चुनिटी लॉस्ट होती है। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल हो सकता है अडानी ग्रुप के शेयर्स। मान लीजिए किसी ने ये देखा हो कि 10 से 20 परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट तक टूटे हैं, मेरे को भर भर के ले लेना चाहिए, वो आज उससे भी 25 परसेंट नीचे आया हुआ है। तो इसलिए जो भी करें वॉल्यूम को कम करें ताकि आपके पास वो टूल रहे कि जिससे अपने आप को अगर मुसीबत में फंस भी जाएं गलती से तो उससे निकल पाएँ। वो एक ही तरीका है, वॉल्यूम लेस करना, और कोई तरीका नहीं है। आपको स्टॉप लॉस टारगेट हम स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। आप एच डी एफ सी पे कोई ट्रेड तो कन्वर्ट नहीं करोगे?
तो एच डी एफ सी भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, बट you know ये स्टॉक बहुत स्लो मूविंग स्टॉक है और इसमें हम ज़्यादा अपसाइड एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। तो हालांकि 2650 के आसपास ट्रेड कर रहा है, अट्रैक्टिव लेवल्स है, but risk reward one is to one का रहेगा। अगर हम 2600 का स्टॉप लॉस रखेंगे तो शायद 27, 20, 30 का एक टारगेट रख सकते हैं।
ठीक है, तो एक काम करते हैं, दोनों में से अगर आप कोई एक सौदा चुनना चाहते हैं तो दोनों की हम रैंकिंग कर देते हैं। प्रेफरेंशियल ऑर्डर पर आपको पिरामल एंटरप्राइजेज रखना चाहिए। ये उन लोगों के लिए भी कॉल हो सकती है जो पहले से ही एच डी एफ सी के अंदर हैं, तो आप भले नहीं भी खरीदना चाहें, आपको लग रहा है कि मेरा पोर्टफोलियो अलाउ नहीं करेगा बहुत ज़्यादा शेयर्स रखने का, तो आप इन दोनों में से ताज़ा खरीदारी, जिसको हम फ्रेश लॉन्ग कहते हैं टिपिकली, उन दोनों में से आप पीरामल एंटरप्राइज को चुन लीजिएगा। हमने एच डी एफ सी के बाय the way आपके लिए टारगेट स्टॉप लॉस दे दिए ताकि आपको थोड़ा सेंस लग पाए कि कहाँ से ख़राब और कहाँ से और अच्छा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, शॉर्ट कवरिंग के दो शेयर हैं कुणाल और मेरे पास, एक है एच डी एफ सी बैंक और दूसरा है Bajaj finance. Typically Bajaj finance number से पहले ही इंडिकेट करने लग गया था कि अब बस बहुत हो गया, अब मैं चलूँगा। अच्छा, एक और चीज़, बजाज फाइनेंस ने बजाज फिनसर्व को भी स्पार्क किया और बजाज ऑटो को भी स्पार्क किया हुआ है।
करेक्ट। और जो मैं खास बात तो एच डी एफ सी बैंक की व्यू ऑलमोस्ट सिमिलर रहेगी एच डी एफ सी के रिलेटेड। बजाज फाइनेंस की खास बात अगर हम अर्ली चार्ट्स की बात करें तो एक क्लासिक आरएसआई डाइवर्जेंस बन रहा है। अगर हम 6100 जो ऑलमोस्ट वन वीक या सेवन एट डेज पहले की लेवल थी बजाज फाइनेंस में, उससे अगर हम देखें तो स्टॉक ने बार बार एक नया लो बनाया है। जैसे कि I think last week stock ने एक लो बनाया था 5860 का, आ, कल या परसों जब स्टॉक ने लो बनाया वो 5800 के आसपास बनाया। तो प्राइस वाइज वो लो बना रहा है, बट उन रिलेशन उन रिलेटिव लोज में आरएसआई, एमएसीडी, ये सारे इंडिकेटर्स अपने रिवर्सल मोड पे आ गए हैं। तो ये एक इंडिकेशन है कि स्टॉक यहाँ पे बेस बना रहा है। तो यहाँ पे जनरली प्रेफर होता है कि कॉन्ट्रा बाय कॉल्स इनिशिएट करे। तो ट्रेडर्स अगर यहाँ पे अगर फ्यूचर्स थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं तो मैं मैं तो इनफैक्ट सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पे फ्यूचर्स पे भी लॉन्ग पोजीशंस बनाई जा सकती है बजाज फाइनेंस में। बट जो कंजर्वेटिव खेलना चाहते हैं तो I think call option पे भी ट्रेड कर सकते हैं। मैं स्पेसिफिकली फ्यूचर्स की कॉल दूंगा बजाज फाइनेंस पे। मेरा व्यू रहेगा कि स्टॉक 6020, 6040 का लेवल्स टच कर सकता है आने वाले कुछ एक दिनों में। रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पे again one is to one is to two exactly नहीं रहेगा, but one is to two से थोड़ा सा इन स्लाइटली लोअर रहेगा। स्टॉप लॉस रख सकते हैं फिफ्टी सेवन एट्टी का।
5780 का एक और चीज़ है, कई बार ऐसे शेयर्स होते हैं जो टिपिकली ट्रेडिंग के होते ही नहीं है, आपको उनकी वैल्यूएशन को कैच करना चाहिए और बजाज फाइनेंस उसी कैटेगरी में गिरता है। आप इसको ट्रेड ना कीजिए, इसको आप वैल्यूएशन के हिसाब से कैच कीजिए। जब आपको लगता है कि एक पक्के वाले सपोर्ट पे ट्रांचेस में पैसा डाल दीजिए। इनमें एक्सट्रीम वॉलेटिलिटी होती है, इसलिए आपको थोड़ा संभल कर देखभाल कर करना होगा। क्योंकि बड़े शेयर्स है ना, 6000 के शेयर्स हैं, रिटेलर से कई बार मैनेज नहीं हो पाते। तो 6050 आपका टारगेट, 5780 आपका स्टॉप लॉस, काम कीजिएगा ट्रांचेस में। ये हमारी कैटेगरी यहाँ पे कंप्लीट हुई है, जहाँ पर हमने आपके सामने दो शॉर्ट कवरिंग के शेयर्स रखे और दो लॉन्ग के शेयर्स रखे। सिलेक्शन आपकी स्क्रीन पर है। हमने चार में से मोटा मोटी तीन शेयर्स को रख दिया। प्रेफरेंशियल ऑर्डर पे अगर आप देखेंगे तो पीरामल एंटरप्राइज ज़्यादा ठीक है। उसके बाद दूसरे नंबर पे आप एच डी एफ सी ट्विंस को रख सकते हैं और तीसरे नंबर पे बजाज फाइनेंस को भी रखा जा सकता है। कुल मिला के सारे के सारे शेयर्स पे पॉजिटिव व्यू अभी भी बरकरार है, स्कोप बहुत है इनमें चलने का। अब जरा मंदी वाली कैटेगरी खोलते हैं और आज के फ्रेश शॉर्ट्स आपकी स्क्रीन पर आएंगे। वेदांता और डाबर को देखा जा सकता है। टिपिकली वेदांता आज चार परसेंट नीचे है, कुछ नंबर्स का इम्पैक्ट भी है और कुछ वैसे भी इसका जो पुल बैक था वो सिर्फ पुल बैक था। तो वेदांता पे आपके रिकमेंडेशन टिपिकली क्या होता है ना कुणाल, आप देखते हैं कि जब जब मार्केट के अंदर पुल बैक आता है तो शॉर्ट कवरिंग के बेसिस पुल बैक, वो लॉन्ग लिव्ड नहीं होता, उसकी उम्र बहुत छोटी होती है।
हम्म करेक्ट।
तो वेदांता में कुछ कुछ ऐसे ही फीलिंग आता है। एक तो ये देखिए इसको आप, और दूसरा डाबर को।
तो डाबर तो ऑफ कोर्स अर्निंग्स रिएक्शन के हिसाब से डाबर डाबर में आज अच्छा करेक्शन आया है। तो uh, इसे जनरली हम एक या दो दिन वेट करते हैं बिकॉज ये इनिशियल सेल ऑफ हो सकता है कि ये हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग भी आई हो स्टॉक में, uh, या ये ऐसे भी पॉसिबल हो सकता है कि नए शॉर्ट पोजीशंस बन रहे हो। तो ये जनरली डेटा के बाद हम ज़्यादा क्लियर हो पाते हैं। तो एंड ऑफ डे के लिए वेट करूंगा। डाबर में फिलहाल कॉल्स इनिशिएट नहीं करूंगा, बट और ये स्लो मूविंग स्टॉक है तो इसमें हम अगर फाइव परसेंट डाउनसाइड भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो ये इमीडिएटली नहीं मिलता, कोई इवेंट अगर नहीं आता है तो, तो ये भी एक रीज़न है कि मैं डाबर को अवॉइड करूंगा। वेदांता में हाँ आई थिंक ये कंसर्न बनता हुआ नजर आ रहा है कि स्टॉक अपने डबल टॉप फॉर्मेशन को ब्रेक कर चुका है। 315 16 का एक मेजर सपोर्ट था वेदांता में, अगर हम डबल टॉप फॉर्मेशन का चार्ट देखें तो। तो यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड थोड़ा सा टाइट रखूंगा, 316 का स्टॉप लॉस रख सकते हैं यहाँ पे, जो अगर ट्रेडर्स यहाँ पे शॉर्ट करना चाहते हैं तो, और डाउन साइड में मैं टारगेट एक्सपेक्ट करूंगा 302 का।
ओके डन। अब आते हैं सर अनवाइंडिंग के शेयर्स पे। डिक्सन टेक्नोलॉजीज, आपको मालूम है इसने 200 दिन का एवरेज ब्रेकआउट ब्रेकडाउन किया, उसके बाद जो एक क्लासिकल एग्जांपल्स है, अगर कोई ट्यूटोरियल्स खोले ना तो उसको डिक्सन टेक्नोलॉजी बताना चाहिए, दिखाना चाहिए कि देखिए एवरेजेस की इंपॉर्टेंस कैसे होती है और वॉल्यूम की इंपॉर्टेंस कैसे होती है, आरएसआई की इंपॉर्टेंस कैसे होती है, शेयर कैसे इन्फ्लेट होता है और उसके बाद कैसे वो टूटता है। वो ये डिक्सन उसका बेस्ट एग्जांपल है। सर एक बार जरा डिक्सन टेक्नोलॉजी अनवाइंडिंग आज भी जारी है, इसमें माइनस टू ओ आई है और इंटेलेक्ट डिज़ाइन भी आज थोड़ा वीक है।
जी हाँ, तो I think Dixon Tech again classical example, sharp correction, एक माइल्ड सी रैली, माइल्ड सा बाउंस बैक, बट वो ज़्यादा सस्टेन नहीं हो पा रहा है। जो हम कहते हैं काउंटर रैलीज, जिसे हम कहते हैं कि काउंटर ट्रेंड रैलीज अगर जो होती है, जब मेजर करेक्शन आता है उसके बाद रैलीज आती है, तो उसमें दो चीज़ हम देखते हैं कि प्राइस की इंटेंसिटी कितनी है, कितना ज़्यादा प्राइस बाउंस करता है, और जब वो रिकवरी आती है तब पार्टिसिपेशन लेवल्स कितने होते हैं।
यस
वो जनरली हम गेज करते हैं कि कॉन्फिडेंस लेवल कितना है ट्रेडर्स का कि ये बाउंस बैक सस्टेन होगा या एक नए अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो सकता है। दोनों ही चीज़ें पॉजिटिव नहीं है डिक्सन टेक, डिक्सन टेक के लिए। बाउंस बैक बहुत शैलो है स्टॉक में और वॉल्यूम्स पार्टिसिपेशन है वो बहुत ही ज़्यादा लो है as compare to the volumes जब स्टॉक में सेलिंग आई थी। तो ये दोनों ही रीजन से मेरा ऐसा मानना है कि स्टॉक में फर्दर सेलिंग आ सकती है। मैं सलाह नहीं दूंगा शॉर्ट करने की यहाँ पे, because ये ऐसा स्टॉक है जहाँ पे रैलीज और you know जो करेक्शन है वो बहुत ज़्यादा शार्प आ सकते हैं। बट प्रिफर करूंगा कि अगर स्टॉक यहाँ से थोड़ा सा एक बाउंस करता है वापस से, फॉर एग्जांपल 2800 के आसपास आता है, तो वो एक बहुत अच्छा जोन बन सकता है जहाँ पे शॉर्ट इनिशिएट किया जा सकता है।
ओके ठीक है कुणाल, हमने आपसे काफ़ी सारे शेयर्स पता कर लिए, अब आपके रिकमेंडेशंस चाहिए।
तो मैं दो बाय कॉल सजेस्ट करूंगा यहाँ पे। पहला इनफैक्ट मेरा बजाज फाइनेंस पे ही रहेगा, बिकॉज जो मैंने पैटर्न बताया जैसे कि आरएसआई डाइवर्जेंस एक बहुत क्लासिकल डाइवर्जेंस बन रहा है बजाज फाइनेंस पे, तो 6050 का टारगेट रख सकते हैं, 5780 का स्टॉप लॉस फ्यूचर्स पे। और जो सेकंड स्टॉक रहेगा वो रहेगा ग्रासिम पे। ये भी एक बहुत बढ़िया बेस फॉर्मेशन बना रहा है, 1600 के आसपास ट्रेड कर रहा है स्टॉक। इसको भी सजेस्ट करूंगा बाय के लिए, 1666 का टारगेट रख सकते हैं, स्टॉप लॉस 1572।
ओके ठीक है, ग्रासिम भी आप ध्यान रखिएगा और साथ ही साथ बजाज फाइनेंस पर भी ध्यान रखिए। कोई ऑप्शन है?
नहीं, फिलहाल नहीं,
फिलहाल नहीं है। आ, एक मुश्किल क्वेश्चन पूछूं आपसे, अगर आप अलाउ करेंगे तो।
सारे मुश्किल ही थे। <laughs>
<laughs> थोड़ा और मुश्किल है, वो ये है कि अडानी ग्रुप में से कोई एक शेयर जिस पे आपको लगता हो कि हाँ वैल्यूएशन जस्टिफिकेशन चार्ट पे दिखता हो, वो बड़ा मुश्किल है कहना समझना, मैं जानता हूँ फ्री फॉल है, रेगुलेशन होने के बावजूद भी फ्री फॉल हो रहा है, फिर भी
तो इसमें सबसे so of course fundamentally valuation वगैरह वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बट हाँ। सबसे सिंपल जो रूल हम अपनाते हैं जब स्टॉक्स में हम रिवर्सल चेक करते हैं कि स्टॉक अपने टू डे या थ्री डे हाई को ब्रेक कर सकता है कि नहीं कर सकता है, वो सबसे पहला ट्रिगर होता है जहां पे हम कहते हैं कि सेलिंग एब्जॉर्ब हो जाएगी और स्टॉक वहां से रिवर्स हो जाएगा। तो जो ट्रेडर्स यहाँ पे लॉन्ग करना चाहते हैं, मेरे अनुमान से एक सिंपल कंफर्मेशन के लिए वेट करना चाहिए। स्टॉक अगर अपने टू डे कोई भी Adani group of stocks specifically ports, enterprise वगैरह अगर अपने टू डे या थ्री डे हाई को ब्रेक कर जाए तब वो एक ट्रिगर पॉइंट बन सकता है कि वहां से बेस बिल्डिंग या थोड़ी सी बाइंग करनी चाहिए। फ्यूचर्स में रिकमेंड नहीं करूंगा, बट स्टॉक स्पेसिफिक अगर थोड़ा कैश में अगर करना चाहे तो कर सकता है।
ओके ठीक है, तो मैं सेंस से ये ले सकता हूँ कि पोर्ट और अंबुजा दोनों ठीक है, ठीक है।
पोर्ट और अंबुजा ये दो स्टॉक्स है।
वैसे दोनों बैन में है फ्यूचर्स में, क्योंकि ये दोनों को बैन में डाल देगा। चार ही शेयर्स हैं अडानी ग्रुप के जो कि FNO के अंदर है, एक अदानी एंटरप्राइजेस, अंबुजा, पोर्ट और साथ ही एसीसी। एसीसी और अंबुजा, अदानी एंटरप्राइज पे बैन नहीं है और इन दो शेयर्स पे बैन है, पोर्ट पे और अंबुजा पे। पोर्ट और अंबुजा के साथ अदानी एंटरप्राइज अब एएसएम में भी आ गए, तो डुअल डुअल कॉम्बो हो गया। थोड़ा सा संभल कर। और एक और चीज़, short term gain short term loss को छोड़ दीजिए। कई बार वैल्यूएशन जस्टिफिकेशन ज़रूर होना चाहिए। शायद धीरे धीरे प्लस करने का समय आ सकता है, बट वेट एक से दो दिन और वेट कीजिए, चेक कर लेते हैं। बहुत टूटे हुए हैं, बहुत रिकवरी आई तो बहुत फास्ट भी आएगी। कुणाल जी बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much आज समय देने के लिए। खैर आगे बढ़ते हैं, तो ये सारे स्टॉक्स हमने आपके सामने रखे। I hope कि आपको इसका फ़ायदा भी मिलेगा आगे चल के। हम कुणाल जी का Report Card कल आपके सामने लेके आएंगे, उसमें बताएंगे कि जो जो शेयर्स उन्होंने दिए हैं उनमें एक दिन में कितना फ़र्क आ गया। अब आगे।